जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं asardar totke. आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, आपके घर में धन संपदा और सुख समृद्धि लाने के विषय में, आपको बहुत सारी परेशानियों से बचाने के विषय में। संपत्ति में वृद्धि पाना चाहते हैं तो घर के दरवाजे पर लटकाएं ये चीज। दोस्तों, जिंदगी में हमेशा खुशियां बनी रहें और परिवार खुशी एवं स्वस्थ रहे, हम सभी यही चाहते हैं। इसके लिए हम दिन रात लाख प्रयास भी करते हैं। फेंग शुई में भी कुछ आसान उपाय बताए गए हैं जो आपकी जिंदगी को और भी खूबसूरत बना सकते हैं। तो आइए दोस्तों, जानते हैं उनके बारे में। घर में धूप और अगरबत्तियों का प्रयोग अवश्य करना चाहिए। फेंग शुई में माना जाता है कि इनसे ऊर्जा का सृजन होता है। घर में किसी भी दरवाजे पर कैलेंडर या घड़ी कभी न लटकाएं। घर के मुख्य द्वार पर कभी शीशा नहीं लगाना चाहिए। घर में मुरझाए हुए पौधे न रखें, इन्हें तुरंत घर से हटा दें। अगर संपत्ति में वृद्धि पाना चाहते हैं तो तीन चीनी सिक्कों को लाल रंग के धागे में बांधकर घर के दरवाजे के हैंडल में लटका सकते हैं। ध्यान रहे कि सिक्के दरवाजे के अंदर की ओर लटकने चाहिए। घर में खुले हुए स्थान पर कभी झाड़ू न रखें। रसोई घर या जहां भोजन करते हैं वहां भी झाड़ू न रखें। दिन में झाड़ू को छिपाकर रखना चाहिए। विंड चाइम की आवाज़ घर में खुशियां लाती है, तो क्रिस्टल बॉल नौकरी के लिए शुभ होता है। लाफिंग बुद्धा हमारे घर को खुशियों से भरता है। क्रीम कलर के चीनी मिट्टी के फूलदान को पीले रंग के फूलों से सजाएं। तो दोस्तों, आप भी इन नियमों को अपनाकर अपने घर में धन संपदा और सुख समृद्धि ला सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।